सबसे पहले डिस्प्ले पे आप लाइव प्रूफ देख सकते हो, fibe एप्लीकेशन पे हमारा तैंतीस हज़ार रुपये का लोन बिना किसी सिविल स्कोर के अप्रूव हो चुका है एंड एक क्लिक के अंदर ये पैसा हमारे बैंक अकाउंट में भी आ जाएगा। एंड दोस्तों आप भी कैसे fibe एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर सकते हो, कैसे आपका लोन अप्रूव होगा एंड कैसे बैंक में आएगा, इसका कंप्लीट लाइव प्रोसेस करके आज के इस video में दिखाएंगे। देखिए fibe एप्लीकेशन आपको पाँच हज़ार रुपये से लेके पाँच लाख रुपये तक का लोन ऑफर करता है एंड यहाँ पर लोन का अमाउंट भरने के लिए आपको तीन महीनों से लेके छत्तीस महीनों तक का टाइम पीरियड दिया जाता है। अभी दोस्तों आपको fibe एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से fibe instant personal loan app को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मैंने आपको video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखा है, उस पर क्लिक करके भी आप fibe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप सिंपली एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर भरना है, जिस भी नंबर से आप यहाँ पर लोन अप्लाई करना चाहते हैं। एक बात का ध्यान रखेंगे कि कोशिश आप कीजिएगा कि आप यहाँ पर वही मोबाइल नंबर भरें जो आपके Aadhaar card and PAN card से लिंक हो। दूसरा मोबाइल नंबर भी भर सकते हैं, लेकिन अगर आधार पैन से लिंक मोबाइल नंबर भरेंगे तो एप्लीकेशन अप्रूव होने का चांस ज़्यादा हो जाता है। सो यहाँ पर मोबाइल नंबर भरने के बाद यहाँ पर इस बॉक्स पे आप टिक करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अभी आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करेंगे, then verify OTP पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपसे आपका ईमेल मांगा जाएगा, then यहाँ पर आप कंटिन्यू विथ गूगल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल फोन में जितने सारे गूगल अकाउंट्स लॉगिन होंगे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ पर जो भी ईमेल देना चाहते हैं उस वाले ईमेल को आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट पेज में आपसे कुछ परमिशन मांगे जाएंगे। सो बेसिकली यहाँ पर आपको नीचे I agree का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर जो भी परमिशंस आपसे मांगे जाते हैं सभी परमिशंस को आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको सेटअप अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप एक बार क्लिक करेंगे। अभी कुछ ट्यूटोरियल खुल करके आ जाएगा तो ओके गोट it वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपको अपने आधार कार्ड के हिसाब से नाम भरना है। सबसे पहले यहाँ पर आप फर्स्ट नेम डालेंगे एंड यहाँ पर आप लास्ट नेम डालेंगे। अगर आपका कोई मिडिल नेम है तो आप फर्स्ट नेम के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। Then उसके बाद आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, तो सेलेक्ट डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपके सामने एक कैलेंडर खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आप चाहे तो अपने डेट ऑफ बर्थ को कंप्लीट फिल कर सकते हैं या फिर नीचे कैलेंडर में से भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपना मंथ सेलेक्ट करना है, then यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का आप ईयर यानी साल सेलेक्ट कर लेंगे। Then उसके बाद यहाँ पर आपको एक एरो का आइकन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपको अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना होता है। अगर आप कोई जॉब करते हैं then आप सैलरीड को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप कोई बिजनेस या फिर कोई खुद का काम करते हैं then self employed को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप डॉक्टर स्टूडेंट हैं या फिर कोई और भरना चाहते हैं तो अदर्स को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पेज में यहाँ पर कंप्लीट अपने पैन कार्ड का नंबर फिल करेंगे, then arrow वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अभी आपने जो डिटेल्स भरा है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, इसे एक बार आपको कंफर्म करना है एंड इस वाले बॉक्स पे टिक करके नीचे सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। अभी आपका fibe एप्लीकेशन पे अकाउंट क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर आपको अपना प्रोफाइल कंप्लीट करना होगा, सो कंप्लीट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपना रिलेशनशिप स्टेटस बताना है। अगर आपकी शादी नहीं हुई then आप सिंगल सेलेक्ट करेंगे।
शादी हो गई है तो आप मैरिड सेलेक्ट करेंगे, अगर आपका तलाक हो चुका है तो डिवोर्स सेलेक्ट कर सकते हैं, वरना आप विडोड को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पेज में इस वाले बॉक्स में आप महीने में जितने पैसे कमा लेते हैं वो अमाउंट आप यहाँ पर फिल करेंगे। मिनिमम आपको कम से कम पंद्रह हज़ार भरना ही पड़ेगा एंड उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पेज में आप महीने में कितना पैसा कमाते हैं वो अमाउंट आपको यहाँ पर फिल करना है, देन टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद कंफर्म इनकम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देन नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपना वर्क एड्रेस फिल करना है। अगर आपने सैलरी सेलेक्ट किया है देन यहाँ पर कंपनी का नाम एंड कंपनी का कंप्लीट एड्रेस आप फिल करेंगे। वहीं अगर आपने सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर बिजनेस सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर आप अपने बिजनेस का नाम डाल देंगे या फिर प्रोफेशन का नाम डाल देंगे एंड यहाँ पर कंप्लीट एड्रेस फिल करेंगे, pin code and city select करेंगे एंड उसके बाद सेव एम्प्लॉयर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर आपसे दोबारा से एड्रेस मांगा जाएगा, तो जहाँ पर भी आप अभी फिलहाल रहते हैं वो वाला एड्रेस कंप्लीट यहाँ पर फिल कर सकते हैं, या फिर आप अपना आधार कार्ड वाला परमानेंट एड्रेस फिल करेंगे, then save current residence address पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से आपको इन सारे डिटेल्स को एक बार मैच करना है एंड नीचे सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पर अपने मंथली इनकम को वेरीफाई करके कंफर्म इनकम पे यहाँ पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर एड्रेस डिटेल्स को दोबारा से एक बार मैच करके इस वाले बॉक्स पे आप एक बार टिक करेंगे एंड सबमिट पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपकी डिटेल्स को एक बार वेरीफाई किया जाएगा एंड अगर आप लोन के लिए एलिजिबल होंगे तो कुछ ऐसा पेज आएगा। यहाँ पर डायरेक्टली लिखा है you are eligible to get five lakh rupees loan. Exact कितने रुपए का लोन मिलेगा वो आपको आगे बताया जाएगा। यहाँ पर आपसे बैंक स्टेटमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाता है, तो अगर आप बैंक स्टेटमेंट देना चाहते हैं तो continue to provide bank statement पे क्लिक करेंगे। वहीं अगर आप बैंक स्टेटमेंट नहीं अपलोड करना चाहते हैं तो I will do it later पे क्लिक करेंगे। मेरा मानिएगा तो आप यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर दीजिएगा ताकि आपका लोन इंस्टेंट अप्रूव हो जाए एंड ज़्यादा लिमिट के साथ आपका लोन अप्रूव हो। सो यहाँ पर आप continue to provide bank statement पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पेज में बैंक स्टेटमेंट वेरीफाई करने के लिए आपको दो ऑप्शंस दिखाए जाएंगे। सबसे पहला ऑनलाइन मेथड है जिसमें आपको नेट बैंकिंग लॉगिन करना होगा एंड आपका bank statement automatic net banking से फेच कर लिया जाएगा। एंड दूसरा, अगर आपने पहले से बैंक स्टेटमेंट डाउनलोड कर रखा है तो दूसरे ऑप्शन अपलोड पीडीएफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने बैंक स्टेटमेंट को अपलोड कर सकते हैं। सो, जैसे ही आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं, नेक्स्ट पेज में आपको एग्जैक्टली कितने रुपए का लोन का लिमिट मिला है वो अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जैसे कि मेरे केस में मुझे पंद्रह हज़ार रुपये का लोन का लिमिट मिला है। इस अमाउंट को बैंक में ट्रांसफर करने के लिए सबसे पहले हमें केवाईसी कंप्लीट करना होगा। सो कंप्लीट केवाईसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड नेक्स्ट पेज में केवाईसी कंप्लीट करने के लिए हमें अपने मोबाइल के फ्रंट कैमरे से अपना एक सेल्फी खींच के अपलोड करना होगा। उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक सेल्फी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड अपना एक क्लियर सेल्फी अपलोड कर लेना है। सेल्फी अपलोड करते समय आपको चश्मा नहीं पहनना है एंड किसी भी तरीके का टोपी नहीं पहनना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे केवाईसी के लिए एक डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाता है। सो यहाँ पर आधार ओटीपी वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे। फिर नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट आधार कार्ड का नंबर फिल करना है एंड इस बॉक्स में आपको एक सिक्योरिटी कोड दिख रहा होगा।
सेम टू सेम इस वाले कोड को आपको इस वाले बॉक्स में फिल करना है एंड उसके बाद यहाँ पर आपको इस वाले बॉक्स पर टिक करके नीचे रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी आप वेरीफाई करेंगे एंड उसके बाद आपका जो आधार कार्ड है ऑटोमेटिक यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। Then उसके बाद लास्ट पेज में आप जिस भी बैंक अकाउंट में पैसा मंगाना चाहते हैं उसका डिटेल्स भरना है। ध्यान रहे कि आप यहाँ पर उसी का बैंक अकाउंट डिटेल्स भरेंगे जिसके नाम से आप लोन अप्लाई कर रहे हैं। सो यहाँ पर आप सबसे पहले नाम, bank account number, IFSC code वगैरह फिल कर देंगे। Then उसके बाद यहाँ पर आप सेव बैंक डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। Then उसके बाद यहाँ पर आपको अपने अकाउंट के साथ ऑटो डेबिट सेट करना है ताकि हर महीने आपका जो ईएमआई का पैसा है आपका बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कट हो जाए। सो उसके लिए आपको यहाँ पर सेटअप ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप एक बार क्लिक करेंगे एंड उसके बाद नेक्स्ट पेज में आपको अपने नेट बैंकिंग का डिटेल्स, यूजर आईडी, पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है।
अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग नहीं है तो अगले पेज में आप अपने एटीएम कार्ड का डिटेल्स भी फिल कर सकते हैं।
एंड उसके बाद ऑटोमेटिक आपका जो ऑटो डेबिट है वो सेट हो जाएगा एंड आपका जो लोन का पैसा है आपके बैंक अकाउंट में कुछ देर के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा एंड हर महीने आपका ईएमआई इसी वाले बैंक अकाउंट से कट जाएगा। सो, अभी तक हमने आपको फाइव एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने से लेके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करने तक का पूरा सफर इस video में डिस्कस कर दिया है। अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, इस पर कमेंट कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।